हेलो एवरीवन, तो आज का हमारा जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से एक्सरसाइज 12.2 का क्वेश्चन नंबर 8 है। तो इस क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि video को अंत तक देखिए और ध्यान से देखिए, फिर कमेंट बॉक्स में बताइए कि video कैसा लगा, video पसंद आया कि नहीं आया। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है a floral design on a floor is made up of 16 tiles which are triangular, the sides of the triangle being 9 centimeter, 28 centimeter and 35 centimeter. Find the cost of painting the tiles at the rate of 50 paisa per centimeter square. यहाँ पे बताया गया है कि ये जो आपको प्यारा सा फिगर दिख रहा है, इसमें देखो एक tiles ये है, एक tiles ये है, और इस प्रकार से टोटल 16 tiles है। हर एक टाइल triangular शेप में है और सबका एरिया समान है और ये टोटल 16 tiles हैं। तो हमें क्या करना है, एक tiles का एरिया फाइंड कर लेना है, उसको 16 से मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये जो floral design है इसका एरिया आ जाएगा और फिर इसके कास्ट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पॉलिशिंग की कास्ट भी हमें मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। Solution, we have a triangular tiles whose sides are 9 centimeter, 28 centimeter and 35 centimeter. So then, तो यहाँ पर देखो सबसे पहले सेमी पेरीमीटर फाइंड कर लेंगे। आपको पता है कि सेमी पेरीमीटर का जो फार्मूला होता है S is equal to A plus B plus C by two होता है। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास, अ, 9 centimetre, 28 centimetre plus 35 centimetre by two. तो जब इनको ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा देखो, तो ये हो जाएगा 5 प्लस 8 13 और प्लस 9 22। तो यहाँ पे 2 राइट कर लेंगे, 2 कैरी कर लेंगे, 3 प्लस 2 5 2 7 बाई 2। और इनको जब 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 3 जा 6, 2 6 जा 12 सेंटीमीटर। तो ये हमारा इसका सेमी पेरीमीटर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, इसका सेमी पेरीमीटर आ जाएगा। तो यहाँ पर, अ, बाय यूजिंग हियरांस फार्मूला, तो यहाँ पर हियरांस फार्मूला लगा करके ट्रायंगल का एरिया फाइंड करेंगे। तो हियरांस फार्मूला में एरिया का जो फार्मूला होता है वो होता है square root S minus A, S minus B और एस माइनस सी। क्या होता है, S minus A, S minus B, S minus C. तो यहाँ पर वैल्यू रखेंगे, A is equal to S है हमारे पास 36, Thirty six minus nine, thirty six minus twenty eight और thirty six minus thirty five. तो जब इनको सॉल्व करेंगे तो मिलेगा क्या, देखो ये होगा हमारे पास थर्टी सिक्स और नाइन माइनस करेंगे तो ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट माइनस करेंगे तो एट और थर्टी फाइव माइनस करेंगे तो वन। अब ये जो थर्टी सिक्स है ना, इसके फैक्टर जब फाइंड करोगे तो two into two into three into three आ जाएगा। फिर ट्वेंटी सेवन के जब फैक्टर फाइंड करोगे तो three into three into three into three. Eight के फैक्टर फाइंड करोगे तो two into two into two into one. One की कोई ज़रूरत है नहीं। अब देखो इनको एक बार रीऑर्गेनाइज कर लेंगे तो देखो one two three four five, two जो है वो फाइव टाइम्स आया है। इसी प्रकार से थ्री जो है वो भी फाइव टाइम्स आया है। आगे देखो यहाँ से एक पेयर बनेगा और यहाँ से एक पेयर बनेगा, एक पेयर यहाँ से और एक पेयर यहाँ से, इतना बाहर हो जाएगा, जो बचेगा वो स्क्वायर रूट के अंदर ही रहेगा। तो two into two into three into three, ये वाला टू और ये वाला थ्री बच गया, तो यहाँ पर लिखेंगे टू इंटू थ्री और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर ऐड कर लेंगे अंडर रूट सिक्स। इनको सॉल्व करेंगे तो टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, तो thirty six under root six. अब आपको मैं बता दूं यहाँ पर कि अंडर रूट सिक्स की जो वैल्यू होती है वो होती है टू पॉइंट फोर फोर नाइन। कितना होता है, टू पॉइंट फोर फोर नाइन होता है, ये आज से आप रिमेंबर कर लीजिए। तो थर्टी सिक्स को टू पॉइंट फोर फोर नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या मिलेगा, two point four four nine multiply by thirty six, तो सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, फाइव कैरी, सिक्स फोर जा twenty four, five twenty nine, two carry, six four जा twenty four, two twenty six, two carry, six two जा ट्वेल्व, टू फोर्टीन, ये कट जाएगा। थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, टू फोर्टीन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन थर्टीन, थ्री टू जा six one seven, four nine five sixteen, six four ten one eleven, four three seven one eight, और ये हो जाएगा एट। यहाँ पर क्या कर देंगे, ऐसे पॉइंट लगा देंगे। तो यहाँ पर जो इसको सॉल्व करने के बाद आंसर आएगा वो आ जाएगा आपका कितना, eighty eight point one six four. तो देखो इतना हमारा आंसर आया है अप्रॉक्सीमेट में। एनसीईआरटी में जो अप्रॉक्सीमेट आंसर दिया है वो दिया है एटी एट पॉइंट टू जीरो। तो हम इसको लेट कर लेते हैं ऐसे, नियरली इक्वल टू eighty eight point two zero centimetre square approx. यहाँ ब्रैकेट में लिख देंगे क्या, अप्रॉक्स मतलब कि लगभग। तो एक बार आप इतना राइट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। Now The area of 16 tiles, तो 16 tiles का एरिया निकालने के लिए क्या करेंगे, 16 into area of one tile, area of one tile क्या करेंगे, एरिया ऑफ वन tiles करेंगे। तो देखो 16 में मल्टीप्लाई करेंगे हम, 16 इंटू एक टाइल का एरिया कितना है, 88.20 सेंटीमीटर स्क्वायर अप्रॉक्स, 88.20 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसको हटा देते हैं। तो आगे जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे 88.20 मल्टीप्लाई बाई 16, तो यहाँ पर आ जाएगा 16 जीरो जा जीरो, 16 टू जा thirty two, three carry, 16 eight जा one hundred twenty eight plus three one hundred thirty one, thirteen carry, 16 eight जा वन हंड्रेड ट्वेंटी एट, तो आ जाएगा हमारे पास 141, तो ये हो जाएगा 141। अब देखो 2 डिजिट के बाद डेसिमल है तो यहाँ पर हम डेसिमल अप्लाई कर देंगे। तो ये हमारा जो आएगा ये 16 टाइल का एरिया आएगा 1411.20 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब जब कास्ट की बात करते हैं, है ना, कॉस्ट की बात जब करेंगे, अ, for cost of polishing is equal to, देखो कॉस्ट की जो रेट दिया है, एक बार मैं आपको समझा देता हूँ। देखो कॉस्ट की जो रेट दिया है वो 15 पैसा पर सेंटीमीटर स्क्वायर दिया है, लेकिन आंसर तो हमें रुपीज़ में चाहिए। जब पैसे को रुपीज़ में कन्वर्ट करते हैं तो उसको 100 से डिवाइड करते हैं, तो ये आ जाएगा कितना, देखो 0 से 0 कट जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो वन बाई टू रुपया पर सेंटीमीटर स्क्वायर है ना, कितना आ जाएगा one by two rupees per centimetre square. एक सेंटीमीटर स्क्वायर का पैसा कितना लगेगा, 50 पैसा, और रुपया कितना लगेगा, वन बाई टू। तो इसको जब रखेंगे है ना, तो एरिया इज इक्वल टू हो जाएगा कॉस्ट, यानी कि पहले रखेंगे 50 पैसा, 50 पैसा पर सेंटीमीटर स्क्वायर इंटू एरिया की वैल्यू रखेंगे one four one one point two zero, और फिर ये हो जाएगा वन बाई टू यहाँ से rupees per centimetre square into one four one one point two zero. अब इसको 2 से डिवाइड कर देंगे, तो डिवाइड करने पे क्या आएगा, तो अब जब डिवीजन करेंगे one four one one point two zero में 2 से, तो हमें मिलेगा टू सेवन जा फोर्टीन, माइनस करेंगे तो 0 हो जाएगा, 1 को यहाँ पे राइट कर लेंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जब 0 राइट करेंगे तो ये 1 यहाँ पे राइट हो जाएगा, तो टू फाइव जा टेन, वन रिमेन होगा। अब ये डेसिमल यहाँ पर आप लगा दीजिए तो 2 यहाँ पर राइट हो जाएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो ये कट जाएगा।
तो बचेगा कितना? तो हमारा आंसर आ जाएगा seven zero five point six, यानी कि आप कह सकते हो seven hundred five point six zero rupees. Cost कितना आ जाएगा? Seven hundred five point six zero rupees. तो ये इस क्वेश्चन का हमारा आंसर होगा। यहाँ पे एक लाइन लिखेंगे, thus the cost of polishing the floral design is seven hundred five point six zero rupees. ठीक है, तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि इस video में मैं आप लोगों को कुछ समझा पाया हूँ। अगर ये video आप लोगों को पसंद लगा है, video अच्छा लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।